ऐसा एक भी वचन नहीं जो तुम्हारे नुकसान के लिए लिखाओ पहले ये बात समझने बाइबल कहती ये वचन तुम्हें चंगा करने के लिए लिखे गए प्रेरितों के काम के टाइम कलीसिया बाइबल कहती है अपनी अपनी प्रोपर्टी बेच कर कलीसिया प्रेरितों के पैरों में रखती थी और वो चर्च के काम होते थे अब ध्यान से समझना ये चर्च में आया इसने वचन को कबूल किया अपनी प्रोपर्टी बेज दी, मुझे दे दी, खुद बैठ गया फिर ये आया, इसने बेज दी, इसकी शादी मैंने करवा दी जर्च बना दिया, साउंड ले लिया अच्छा अब क्या, ये सब कंगाल होते गए क्या क्योंकि अपनी अपनी प्रोपर्टी बेज दी तो अगर चर्च में दस हजार कंगाल वैठे होंगे तो प्रभू का काम कहां से चलेगा ये श्यमसी ने कहा, तुम में से ऐसा एक भी नहीं जिसने मेरे लिए अपना घर, माता, पिता, खेत, प्रोपर्टी छोड़ दियो और मैं उसको सोगुना वापिस ना करूँ बाइबल बताती है, जिस दिन पत्रस ने परचार किया उस दिन तीन हजार लोगों ने बब्तिस्मा लिया और वो गिंती हजारों में बढ़ती गई अगर वो सभी कंगाल होते गए, तो खर्चा कहां से चला अगर इसने एक प्लोट दिया, प्रभू ने इसको दो वापिस किये अगर इसने दो दिये, इसको चार मिले वो गया, चर्च आशिशित होती गई और प्रभू का काम बढ़ता गया क्योंकि जब प्रभू का काम वहां लिखा बढ़ता गया इसका मतलब पैसा भी बढ़ता गया ताकि प्रभू के कामों में कोई विग्ण ना हो तो ऐसा एक भी हुकम नहीं जो तुम्हारे नुकसान के लिए लिखाओ अगर प्रमिश्वर ने कहा धन्य कहना मुझे हाँ सुनने को तो बड़ा अच्छा लगता है क्या बच्चा मर जाए तो उसको धन्य कहोगे बड़ी कठोर बात है अयूब की तरह कर आज बिजनस खतम हो जाए तो कल क्या अगले इस संडे मीटिंग में आओगे अगर आज घर जाके मालूम हो कि वाईव छोड़के चली कि ये बच्चों समेर क्या संडे मीटिंग में आओगे मैं पूछ रहा हूँ येस कहना येस करना उतना ही फरक है जितना शैतान और परमिश्वर में रूत कैसे बचाई गई पिता को धन्य कहके धन्य कहने के लिए कारण तो कोई नहीं था पती नहीं था, ससुर नहीं था, पैसा नहीं था ये नहीं था, पती नहीं हो तो बहुत पैसा है या ससुर जिन्दा है कोई वात नहीं खाना पिने की कमी नहीं है लेकिन कुछ भी नहीं है फिर भी उसने क्या का मैं वापीस चली जाओंगी पर यहावा को धन्य कैसे कहूंगी मैं यहीं रहूंगी सिर्फ यहावा को धन्य कहने के लिए बाइबल कहती परमेश्वर कुछ भी आपके नुकसान के लिए नहीं कहता अगर उसने आपको धन्य कहने के लिए बोला आपके मुश्किल परसितियों में तो इसका मतलब वो उसको आपके फायदे और आपके गवाही में बदल देगा अगर आप वचन पे चलना छोड़ेंगे नहीं वो मूरक नहीं है उसने आपको बुद्धी दिये जो विज्ञानिक आज मार्स मंगल पे चंदरमा पे पहुंच गए उनको बुद्धी देने वाला कौन है परमेश्वर उसने जो आज कम्प्यूटर जब बना था ना तो जतना ये टेंट लगा इतना बड़ा स्टेज इतनी वड़ी हाट डिस्क थी जो आज आपके जेव में जो माइक्रो काड ना उसमें जादा स्टोरेज है जो पहली हाट डिस्क बनी थी वो इनसान जो इसकी बुद्धी बढ़ती जा रही है परमेश्वर कहता मेरे सामने तुम मुरक होगी ये मैंने बनाई ये बुद्धी जो computer आज हमने बनाए हमारी बुद्धी ने बनाए सोचो जिस बुद्धी को परमेश्वर ने बनाया वो तुम्हें फालतों में नहीं कहेगा मेरा धन्यवाद कर या मेरी वर्शिप कर या मेरा थैंक्स कर या वेभी चार छोड़ दे या नशा छोड़ते आपको boring करने के लिए नहीं आपको कुछ देने के लिए कुछ build करने के लिए वो आप में वो देखता है जो आप नहीं देख सकते आप अपने आप में वो निकाल सकते हैं अपने आप से जो परमेश्वर जिस तरह देखता है वचन पे चलके, आमेन, आप कमजोर नजर आते हैं, परमेश्व कहता नहीं, तू दबो रहा है, तू गिदोने, पर वो निकलेगा कैसे आपके अंदर से, आप वचन पे चलते रहेंगे, हाँ, क्या करेंगे वचन पे, दिल करेगा तब भी, नहीं करेगा, दुखी हो के तब आप चलते रहेंगे, आप में से वो दबोरा, वो मरियम निकलेगी, जिसके लिए प्रभु ने पैदा किया आपको, आप वो नहीं हो जो यहां बैठी हो, आप वो नहीं हो, आप वो नहीं हो, आप एक पत्थर की तरह आए हो, जो एक्चुल में ही रह है, अगर उसे तराश नहीं जाएगा, वो तमाम उम्र पत्थर रहेगा, जितना मैंने हाथ में साइज किया, अगर इतना पत्थर हो, तो कोई कसी काम कर नहीं, लेकिन अगर इतना हीरा हो, तो दो हजार करोड से भी जादा उसकी वेल्यू होगी, इतना सिरुफ, आप इमेजिन करो, आपकी वेल् मारे घर में ये घटना हो गई, आप कैसे थैंक्स करेंगे, हम मेरे साथ तो ये हो गया, मेरा तो वीजा नहीं लगा, मेरा तो सब कुछ खतम हो गया, मेरा तो मेरी तो मंगनी तूट गई, यहां लोग प्रेयर लाइन में खड़े होते, मेरी मंगनी तूट गई, रो रहे हो कभी भी रोग नहीं तुम अगर तुम्हें तुम्हारी वैल्यू मालूम हो अगर तुम्हें कोई छोड के गया उसको अपना नुकसान नजर आएगा और होगा तुम्हारा कुछ नहीं होगा तुम्हें एक ऐसा हीरा हो जिसे अगर एक अमीर त्याग देगा तो दूसरा अमीर उसे लेने के लिए तयार होगा